रात के वक्त बिलकुल ना करें ये काम वरना दरवाजे पर आई लक्षमी लौट सकती हैं आज के वक्त में पैसा बहुत जरूरी चीज है हमारी हर जरूरत के लिए पैसे की आवशक्ता होती है इसी वज़े से लोग खूब पैसा कमाना चाहते हैं और इसके लिए वे खूब मेहनत करते हैं लेकिन कभी-कभी मेहनत करने के बावजूद परियाप्त धन नहीं आपाता है दरसल धन के लिए मेहनत के साथ साथ दार्मेक चीजों को भी करने की आवशक्ता होती है इस से धन प्राप्ती के सरयोग बनते हैं हाला की केवल पूजा पाठी नहीं बलगी ग्रंथों में जो मान लक्ष्मी के कुछ नेमों के बारे में उल्लिक किया गया है उनका पालन करना भी जरूरी है इसलिए हम आपको बताने डा रहे हैं कि राद के वक्त किन चीजों का ध्यान रखें ताकि आपको गरीबी का सामना ना करना पड़े ऐसी माहियता है कि राद के वक्त दही से परहेस्ट करना चाहिए क्यूंकि इससे धन की कमी होती है इसके अलावा चावल और सत्तु का भी सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा कहते हैं कि इससे मालक्षमी का निरादर होता है इसलिए रात के समय इन चीजों का परहेश्ट करना चाहिए भोजन करने वक्त हमेशा दिशा का ख्याल रखें क्योंकि यह काफी महत्वपूर्ण माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि जब भी भोजन करने बैठें तो अपना मुख पूर्व या फिर उतर दिशा की ओर करके बैठें वरना धन की हानी हो सकती है इसके आलावा इस बात का भी ख्याल रखें कि कभी भी जूते पहन कर भोजन न करें यह भी आर्थी कष्ट की परिस्थती पैदा करता है आज कल के दोर में अधिकांच लोगों की आदट होती है कि वे सुबह जगने पर बेटी या पानी पीते हैं लेकिन ध्यान रखें कि कभी भी सुबह उठकर सबसे पहले खुला करें फिर चाय वपानी पीएं इसके आलावा जूटे हाथों या पैरों से कभी भी गाएं अगनी या फिर ब्राम्मन का स्पर्ष ना करें अधिकांश घरों में पूजा के दवरान चाय गए फूल को लोग एकत्रित कर लेते हैं और महीनों बाद उन्हें विसरजित करते हैं जबकि ऐसा बिलकुल नहीं करना चाहिए इस सिध्धन की हानी होती है इसलिए पूजा के दवरान चाय गए फूलों को फूलवारी में डाल दें